आलू चिस्ट बनाने के लिए हमें चाहिए बड़े साइज के आलू मैंने यहां तीन आलू लिये हैं जितना बड़ा साइज होगा अच्छा चिक्स आएगा गालिशी के लिए हमें चाहिए नमक काली मिर्च और रेड चिली आप चाहिए तो आम चुर पाउडर या लेमन पाउडर भी यूज कर सकते हैं सबसे पहले हम आलू को चीलना शुरू करेंगे पीडर देंगे आलू को चीलना शुरू करेंगे इस तरह से हमें आलू चील के त्यार करने हैं अगर आप बीना पानी रखेंगे तो वह काले पड़ सरपे तो इमेडियेटली उसको थंदे पानी में डाल दें इस तरह से आलो छीला इसी तरह और पी अलू छील लें तो आप देख सकते हैं कि मैंने अलू छील के पानी में थंदे पानी में रखा आप मैं चिप्स की कटिंग करने जा रही हैं आप एक चिप्स कट्ट कट्र मशीन्ड आते हैं मार्केट में और आपको अथे खड़े करना और शुरू करना है जल्दी जल्दी ना करें आराम से करें तो आलू सही से नहीं कटेंगें आराम से वन बाई वन करते हुए कटिंग करते जाएं हृ कि अब देख सकते हैं आलू के से इसुटा से करके तयार हें कि अब इसे हम फिर से थिंदे पानी में डालें एक zijn कॉन aleram एप देख सके नरिक हैं इसको थोड़े ठंडे पानी में छोड़ेंगे फिर इसको पानी को निकाल के चानना है और इसके पानी को अच्छे तर से सुखाना है तो अब इससे धो के हम इसे ड्रेनर में डालेंगे ताकि पानी अच्छे से निकल जाए इसे पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए तरह से सारे आलो को यहां निकालके अच्छे से इसका पानी निकलने देंगे अब फिर इसको किसी कॉटन कपड़े पे सुखाएंगे सारे पानी को अगर आलो में मौश्ट्र गाएगा तो चिक्स हमारे कुलकुले नहीं बनेंगे इसलिए पानी का सूखना बहुत ही जरूरी है इसे थोड़े दिर ऐसे छोड़ दें ताकि अच्छे से पानी निकल जाए देख सकते हैं इसे हम थोड़े और छोड़ेंगे तो अब यहां आल प्रेट में एक कॉड़न कपड़ा फैलाएं प्रेट यह थाली में और आलो को भी अच्छे से फैलाएं और फिर इसको अच्छे से दवा दवा के हमें पानी सुखाने हैं और उलट पलट करके भी अच्छे से सुखाएं और इसी तरह से सारे आलो को हमें अच्छे से करना है कपड़े के साहर है पानी बिल्कुल ना राने दे नहीं तो चिप्स कुरकुरे नहीं बनेंगे तो आप देख सकते हैं कि पानी सूख गया है अब हम चिप्स को तेल में तलना शुरू करेंगे अब मैंने यहाँ पैन को गर्म किया इसमें तेल डाला है इसको आलू-चिप्स को बहुत ही थेज हाई फ्लम पशिप्स कंश-फ्राइ शुरू करना थेज कित दिमीयाच कभी ना करें तो अभी कड़ाई गरम हो रहा है अपकि इच्छे से गरम ने वें अभी जब गरम होगा तो इसमें चिपस तलना शुरू करूंगी मैं तो अभी तेल गरम हो चुका है अब मैं इसमें आलू के चिपस डालने जा रही हूं अराम कर ढालें तेल बहुत ही गरम है अब देख करते हैं कि यह तलना शुरू हो गया है अब इसे तेज आंच पे ही हमें प्राइ करते रहना है लिपतर हलका ब्राउन ना हो जाए देखिए अब ये कलब चेंद होना शुरू हुआ है अभी थोड़े दर और लाल करेंगे इसको जादा से ज्यादा इसमें एक से तीर मिनट लगते हैं तलने में अब ये तयार हो चुका है तो अब मैं इसे निकालने जा रही हूं इसे टिशू पेपर पर निकाल लें ताकि तेल ना रहा है इसमें देख सकते हैं इसी तरह से बाकी आलू को भी फ्राई करेंगे तो अब यहाँ पे आलू चिप्स त्यार हो चुका है अब हम इसमें थोड़ा सा चिली पाउडर नमक स्वाद के नुसार पत्थूरी सी काली मिर्च आप चाहे तो अपने मन पसंद की कोई भी मसायच रख सकते हैं तो तयार है हमारा आलू चिप्स और आप इसे एर टाइट कंटेनर मेर्ट दस से पंदा दिन रख सकते हैं और इस्तिमाल कर सकते हैं अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आये हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें झाल कर दो झाल करें झाल